हाई गाईज मेरा नाम है दिपतनों आप देख रहे हो मेरी चैनल दिपतनों शिलकूत आज के इस वीडियो पे हम हेल्थ चक अप करने बाले है ये नया नय फेस्बूक पेज का तो इस पेज का ओनर ने ये एक फेस्बूक गेमिंग पेज क्रियेट किया है नया नया और इस प काम आने वाले है तो दोस्तों ये जो पेज है इस पेज के ओनर का इशू ये था कि ये पेज को नया नया इन्होंने बनाया है मगर इस पेज पे आभी फिरहाल मॉनेटेजेशन का इशू शुरुआत में ही आ गया है तो सबसे पहले क्रियेटर स्टूडियो पे हम लोग जा चलिए देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो राइट हैं साइट पे यहाँ पे इन इलिजिबल लिखा हुआ है ये तो हम लोग मान सकते हैं इन इलिजिबल क्योंकि नया नया पेज आभी तक जो क्राइटेरिया है उसको एक भी फूल्फिल नहीं किया है इसके पेज के साथ काम आगे किया जाए या यहाँ पर ही बंद कर दे क्योंकि पार्टनर मॉनेटेजिबल का भायोलेशन आया हुआ है और यह नहीं हटेगा तो बाकी जो उपर का क्राइटेरिया है जो फूल्फिल होने पे आप इलिजिबल हो जाते हो मगर पार्टनर पोलीसी है वो क्यों रेड हो चुका है और आगे क्या मैं इस पेज को लेके काम करूँ या ना करूँ या फिर यह आगे जाके यह पेज मॉनेटाइज होगा के नहीं होगा और पार्टनर मॉनेटेजिबल का आया हुआ है मैंने तो ऐसा कोई भी वायोलेशन नहीं किया है प करने के बाद यहाँ पे आपको कोई भी पोलीसी वायोलेशन किया है क्या नहीं किया है यह पता चल चाता है हमको यहाँ से यहाँ पे लिखा हुआ है रेस्टिक्टेड मॉनेटाइजेशन जो के बेसिकली तो पोलीसी वायोलेशन करने पे ही आता है मागर इस पेज पे तो क कोई policy violation किया नहीं है इस page के owner बता रहा है मगर फिर भी क्यों restricted है monetization तो यहाँ पे आप देख सकते हो violation नीचे detail में लिखा हुआ है recent violation यह कुछ अलगी तरीके का violation है जो मैंने मतलब जो regular वीडियो बनाता हूँ उस पे discuss नहीं करता हूँ तो यह एक special case भी आप बोल सकते हो तो य presence not established यह violation अभी इस page पे है जिसके बज़े से यह page पे जो partner monetization policy जो rules है जो eligibility है उस पे red mark आया हुआ है तो यह आपको समझना परेगा presence not established का मतलब क्या होता है यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है जो gaming channel है has been on Facebook for less than 30 days मतलब के यह जो page है वो 30 दिन से भी कम समय का यह page है मतलब 30 दिन भी नहीं हुआ है इस page का जो इस page को create किया गया है वो 30 दिन भी नहीं हुआ है और does not have enough follower और page पे अभी enough follower भी नहीं है follower बोलो तो इस page में अभी तक सिर्फ दो ही follower है और engagement to qualify for monetization तो यहाँ पर ही बोल रहा है कि qualify होने के लिए monetization qualify होने के लिए मतलब monetization eligible होने के लिए जो basic guideline होते है एक page का 30 days से भी जादा time होना चाहिए पुराना नहीं होता है तो page जो है monetization के लिए presence ही नहीं बन पाते है उनका इसलिए लिखा है presence not established तो यह तो हमने इहां से समझ लिया तो अब समझने की कोशिश करते है ठीक है हमारा presence page नहीं है तो presence तो ज़्यादा नहीं होगा 30 days के ज़्यादा नहीं हुआ है page और उस पे enough follower भी नहीं है तो ठीक है यह violation हम मान लेते है तो यह violation आपको खुद से ठीक करने की कोई जरूरत नहीं है आपको सिर्फ page को चला के जा और जैसे जैसे समय बित्ता जाएगा page पे follower आएगा और days भी पुरा हो जाएगा तो page का यह violation अभी दिखा रहा है यह भी आराम से घट जाएगा इस page से उसी के साथ हमारा main जो doubt है जो इस page के honor का main doubt है वो है सर्फ partner monetization policy क्यों violation दिखा रहा है हमने तो कोई भी partner monetization policy को violation नहीं क किया है मगर दोस्त इहाँ पे आप लोग को समझना परेगा partner monetization policy rules है क्या तो इसके लिए हम इहाँ पे जो partner monetization policy लिखा हुआ है इस link पे click करते है जैसे इस link पे click करेंगे एक नया page खोल के हम लोग के सामने आएगा कुछ इस तरीके का जहाँ पे सारे rules and guidelines लिखा हुआ है partner monetization policy का तो वहाँ पे जाके ही हम लोग अभी देखेंगे कि इस page का issue जो है वो जायेगा के नहीं जायेगा और partner monetization policy पे क्यों violation आया हुआ है इसके लिए हमको ये वाला develop and establish presence इसको open करना है तो इस पे में click कर दिया यहाँ पे आप लोग दोस्तों परना है इस बात को बारी की से स for all monetization feature this means having an establishments presence for at least 90 days यहाँ से आपको पता चल रहा है partner monetization policy का क्या है अगर partner monetization policy को green करना है जो के red cross आ चुका है वहाँ पे दिखा रहा है partner monetization eligibility जो है वो red है वो इस लिए है क्योंकि इस page का जो presence है वो आभी तक at least 90 days के लिए नहीं हुआ है 90 दिन के लिए आभी तक page का presence नहीं हुआ है क्योंकि page नया नया बनाया गया है आभी तक तो एक महीने नहीं हुआ है 90 days तो आभी दूर की बात है तो यहाँ पे यह जो develop and establish presence बाला जो policy है मतलब जो के partner monetization policy के अंदर आता है तो यह जो law है वो आभी तक इस page ने fulfill नहीं किया है जिसके बज़े से partner monetization policy के अंदर पे भी red mark आया हुआ है तो यहाँ पे लिखा है to gain access in stream ad मतलब जो हमारे page पे add आयेगा जिसके लिए हम apply कर सकते है अपील कर सकते है इस also include maintaining a sufficient follower base उसी के साथ आपको sufficient follower base भी चाहिए indicated by facebook friends and follower मतलब वो follower होगा आपके facebook friends and follower जो भी होते है आपके page पे वो जब तक sufficient नहीं हो जाएगा तो page भी monetization के लिए add break के लिए ready नहीं होगा उसके साथ policy violation दिखाएगा partner monetization policy के अंदर तो इस page के honor को मैं एही समझाओंगा कि यहाँ पे साफ साफ लिखा है आपके page जो है अभी तक 90 days का presence establishment नहीं हुआ है जिसके बज़े से creator studio पे आपको जैसे ही monetization पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे partner monetization policy पे red mark दिखा रहा है जो के अपने आप घट जाएगा जैसे ही इस page page का एक अच्छा खासा presence हो जाएगा 90 days से जाधा हो जाएगा उसी के साथ page पे अच्छा खासा follower और उसी के साथ जो लिखा हुआ है follower होना चाहिए sufficient और page थोरा बहुत time पुराना हो जाएगा तो यहाँ से हमको यह मालूम पर गया है यही partner politics violation इस page पे हुआ है जो के आप ना क करते हुए भी जो initial पे page खोलता है उन लोगों का आएगा तो यह जो है वो घट जाएगा आपके लिए इससे डरने की कोई बात नहीं है आप सिर्फ आपके page पे रेगुलरली पोस्ट करते जाए और genuine content original content डालते जाए कही से copy paste edit करके कुछ मत डालिए और page के content upload करने के बाद खुद open करके मत देखिए अगर करेंगे तो in authentic engagement आ सकता है और कोई भी group या page या फिर कोई भी profile या आपके profile कही पे भी आपके page का content जो है उसको share मत कीजिए share करेंगे तो in authentic activity भी आ सकता है जिसके पज़े से page पे restriction आ सकता है तब वो restriction होगा valid restriction अभी जो आपके page पे restriction दिखा र रहा है तो आप इससे डरो मत और page पे जो काम कर रहे है आप वो करते जाईए regularly तो आपका page का presence भी अच्छा खासा हो जाएगा follower भी अच्छा खासा हो जाएगा तो आशकरता हो आज के इस वीडियो से आपका ये पूरा doubt जो है clear कर दिया मैंने वीडियो पसंद आया तो श्रवाब द्रॉन ममी पपकानाम कर दो